Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो लास्ट वीडियो में हमने लोक देवता कंप्लीट कर लिए थे, आज हम करेंगे लोक संत। तो ये आपका सेकंड चैप्टर चल रहा है और आज आपका ये सेकंड चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। इससे पहले आपको लास्ट वीडियो में एक क्वेश्चन का आंसर देना है। आपके लिए क्वेश्चन ये है कि कामड़िया पंथ की स्थापना किसने की? कामड़िया पंथ की स्थापना जो है वो किस लोक देवता ने की? तो ये क्वेश्चन का आंसर जो है वो आप अपने कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं राजस्थान के प्रमुख लोक संत। सबसे फर्स्ट है धन्ना। राजस्थान में धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश करने का श्रेय धन्ना को है। तो प्रमुख लोक संत जो धन्ना है उनसे ही माना जाता है राजस्थान में धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश करने का। ठीक है, याद रखना है कि राजस्थान में धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश करने का श्रेय जो है वो प्रमुख संत हैं धन्ना। धन्ना का जन्म टोंक जिले के धुवन गांव में 1415 ईस्वी में जाट परिवार में हुआ था। तो ये दोनों लाइनें जो है वो इम्पोर्टेंट है कि धन्ना का जन्म जो है वो टोंक जिले में हुआ था जाट परिवार में। ठीक है, याद रखना है जाट परिवार में हुआ था और राजस्थान में धार्मिक आंदोलन का श्री गणेश जो है वो इन्हीं को जाता है। बाल्यकाल से ही इनकी प्रवृत्ति धार्मिक थी। कालांतर में धन्ना काशी जाकर आचार्य रामानंद के शिष्य बन गए। तो धन्ना के जो गुरु हैं उनका नाम है गुरु रामानंद। ठीक है, या फिर पूछा जा सकता है कि गुरु रामानंद के शिष्य जो है वो कौन है? धन्ना। इसके अलावा और भी शिष्य थे जिनके बारे में हम पढ़ेंगे। गुरु रामानंद के प्रभाव से ये निर्गुण उपासक हो गए। गुरु रामानंद ने इन्हें घर पर रहकर ही भक्ति करने का आदेश दिया। इन्होंने अपने पैतृक व्यवसाय कृषि में रत रहते हुए आत्मशुद्धि का प्रयास किया। तो घर पर ही रहकर इन्होंने क्या किया? भक्ति की अपने गुरु रामानंद के आदेश पर, और ये निर्गुण धारा के प्रवर्तक थे। ठीक है, धन्ना गुरु भक्ति में बड़ी निष्ठा रखते थे। इनका मत था कि गुरु भक्ति से ही परम पद की प्राप्ति हो सकती है। गुरु की जो भक्ति करेगा तो उसे ही परम पद की प्राप्ति होगी, ऐसा इनका मानना था। इन्होंने नाम स्मरण को ही ईश्वर भक्ति का प्रमुख साधन माना। तो देखिए, नाम स्मरण को ईश्वर भक्त प्राप्ति का प्रमुख साधन माना धन्ना ने, तथा औपचारिकता और बाहरी आडंबरों का विरोध किया। जो भी मूर्ति पूजा वगैरह होती हैं, बाहरी जो आडंबर होते हैं, दिखावा होता है, औपचारिकताएं जो होती हैं, उन सब का इनको इन्होंने क्या किया? विरोध किया। अगले संत हैं पीपा। तो पीपा जो है वो भी रामानंद के शिष्य थे। खींची राजपूत पीपा गागरोन झालावाड़ के शासक थे। तो ये क्या थे? संत से पहले क्या थे? शासक थे गागरोन के। इनका जन्म 1425 ईस्वी में हुआ था। कालांत कालोपरांत पीपा काशी जाकर रामानंद के शिष्य बन गए। तो याद रखना है।
कि पीपा जो है वो किसके शिष्य थे? रामानंद के। इनका जन्म जो है वो कहाँ हुआ था? इनका जन्म 1425 ईस्वी में झालावाड़ में हुआ था, गागरोन में, ठीक है, और वहां के ये शासक थे। धन्ना के समान ही इन्हें भी गृहस्थ जीवन में रहते हुए ही भक्ति का आदेश प्राप्त हुआ। तो जिस तरीके से उनके गुरु रामानंद ने धन्ना को कहा था कि गृहस्थ जीवन बिताकर भी भक्ति जो है की जा सकती है, उसी तरीके से पीपा जो है उन्होंने भी गृहस्थ जीवन में रहते हुए भक्ति का आदेश प्राप्त किया। पीपा के निवेदन पर आचार्य रामानंद अपने शिष्यों सहित द्वारिका यात्रा पर जाते हुए गागरोन पधारे। तो पीपा ने निवेदन किया था, इस वजह से उनके गुरु रामानंद जो थे वो द्वारिका यात्रा पर जाते हुए गागरोन पधारे थे। जब पीपा भी राज्य त्याग कर छोटी रानी सीता सहित उनके संग हो लिए, तो पीपा भी उनके साथ हो लिए। नेक्स्ट देखिए, इसके पश्चात घूमते हुए वे टोडा टोंक आए और वहां के शासक सूरसेन को अपनी दौलत संतों में बांट देने पर अपना शिष्य बनाया। तो पीपा ने अपना शिष्य जो है वो किसे बनाया? उन्होंने शिष्य बनाया सूरसेन को, ठीक है, क्योंकि सूरसेन ने अपनी जो दौलत थी वो संतों में बांट दी थी। तो ये आपको याद रखना है नाम। सूरसेन ने अपनी दौलत जो है वो संतों में बांट दी थी और पीपा ने उन्हें अपना शिष्य बनाया था। अनेक स्थानों की यात्रा करते हुए वे पुनः गागरोन लौट आए और आहू तथा काली सिंध के पवित्र संगम पर एक गुफा में रहने लगे। यहाँ इनका मंदिर, निवास स्थान और गुफा प्रसिद्ध है। कहाँ पर? आहू और काली सिंध के पवित्र संगम पर, जहां उन्होंने एक गुफा में निवास किया, तो वहां पर इनके मंदिर, निवास स्थान और गुफा प्रसिद्ध है। बाड़मेर जिले के समदड़ी गांव में पीपा जी का भव्य मंदिर है। तो ये क्वेश्चन आपके पूछा जाएगा कि पीपा जी का जो भव्य मंदिर है वो कहाँ है? तो वो है बाड़मेर जिले के समदड़ी गांव में। यहाँ इनके प्रमुख अनुयायी दर्जी समाज का प्रतिवर्ष चैत्र की शुक्ल पूर्णिमा को विशाल समागम आयोजित होता है, ठीक है। तो इनके जो अनुयायी हैं वो यहाँ पर विशाल समागम आयोजित करते हैं। कब करते हैं? हर साल चैत्र की शुक्ल पूर्णिमा को। पीपा से संबंधित विस्तृत साहित्य हस्तलिखित ग्रंथ भंडारों में उपलब्ध है, जिनमें पीपा की कथा, पीपा पर्ची, पीपा की वाणी, साखियां, पद आदि प्रमुख हैं। तो यहाँ से हमें पता चलता है पीपा के संबंध में विस्तृत साहित्य ये इन सभी ग्रंथों में कौन कौन से? पीपा की कथा, पीपा पर्ची, पीपा की वाणी, साखियां और पद। तो ये आपको बहुत अच्छे से याद रह सकते हैं क्योंकि यहाँ पर संत पीपा का जो नाम है वो जोड़ा हुआ है। सत्रहवीं शताब्दी के एक हस्तलिखित ग्रंथ में पीपा द्वारा रचित एक चेतावनी नामक ग्रंथ भी प्राप्त हुआ है। तो पीपा के द्वारा रचित एक चेतावनी नामक ग्रंथ जो है वो कैसा है? हस्तलिखित ग्रंथ है पीपा के द्वारा।
ईश्वर प्राप्ति में गुरु के निर्देशन को पीपा ने आवश्यक बताया। उन्होंने बताया कि ईश्वर की प्राप्ति जो है वो तभी हो सकती है जब गुरु का आदेश का पालन किया जाए। भक्ति नाम स्मरण को ये मोक्ष प्राप्ति का प्रमुख साधन मानते हैं। पीपा मूर्ति पूजा का विरोध करते हुए ईश्वर उपासना करते हुए जोर देते हैं। ये कहते हैं कि मूर्ति पूजा, बाहरी आडंबर, ये सब क्या है? दिखावा है, ठीक है। तो इनका ये विरोध करते हैं। पीपा ऊंच नीच में भी विश्वास नहीं करते थे। वे प्राणी मात्र की समानता का समर्थन करते हुए कहते हैं कि ईश्वर की दृष्टि में सभी प्राणी समान हैं। तो धन्ना और पीपा जो है वो उनके एक जैसे विचार जो है वो मिलते हैं। रामानंद के ये दोनों ही शिष्य कहलाते हैं और गृहस्थ जीवन में रहते हुए ही इन्होंने भक्ति पर बल दिया और गुरु को सबसे श्रेष्ठ माना। अगले देखिए जाम्भोजी, संत जाम्भोजी। बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक जाम्भोजी का जन्म चौदह, दोबारा से सुनिए, बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक जाम्भोजी का जन्म चौदह सौ इक्यावन ईस्वी की भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को पीपासर नागौर के पंवार वंशीय राजपूत लोहट जी तथा हांसा देवी के घर में हुआ था। तो बिश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक जो वो कौन माने जाते हैं? जाम्भोजी माने जाते हैं, ठीक है। और इनका जन्म जो है वो कब हुआ? इनका जन्म जो है वो चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में भादों की कृष्ण अष्टमी को हुआ था नागौर के पीपासर में। तो देखिए बिश्नोई संप्रदाय जो है वह नाम कैसे पड़ा, क्योंकि इनके जो अनुयायी थे इनको इन्होंने 20 और 9 उनतीस उनतीस सिद्धांतों का पालन करने का आदेश दिया था। तो इसी से इनका संप्रदाय का नाम जो है वो रखा बिश्नोई संप्रदाय, तो जिसके प्रवर्तक माने जाते हैं जाम्भोजी। चौदह सौ तिरासी ईस्वी में माता पिता के देहांत के बाद वे गृह त्याग कर बीकानेर समराथल में रहते हुए सत्संग तथा हरि चर्चा में अपना समय व्यतीत करने लगे। तो यहाँ पर दो लाइनें जो है वो इंपॉर्टेंट है कि बिश्नोई संप्रदाय के संस्थापक जो है वो कौन है? जाम्भोजी हैं। इनका जन्म जो है वो कहाँ हुआ? नागौर पीपासर में हुआ। कब हुआ? भादों की कृष्ण अष्टमी को चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में। चौदह सौ पचासी ईस्वी में इसी स्थान पर इन्होंने बिश्नोई संप्रदाय का प्रवर्तन किया। इनके जीवन तथा विचारों का आचरण करने वाले बिश्नोई कहलाए। तो इनके जो अनुयायी थे वो क्या कहलाए? बिश्नोई कहलाए। इन्होंने अपने अनुयायियों को, अब देखिए उनतीस सिद्धांत, उनतीस बिश्नोई से ही पढ़ा, बीस और नौ से, इसका पालन करने का आदेश दिया। जीव कल्याण तथा वृक्षों की रक्षार्थ प्राणोत्सर्ग करना इस संप्रदाय का इतिहास रहा है। पर्यावरण के प्रति लगाव के कारण, पर्यावरण के प्रति बहुत अधिक लगाव था जाम्भोजी का, तो इसीलिए इन्हें पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा जाता है। तो ऐसे लोक संत जिन्हें पर्यावरण के प्रति लगाव के कारण पर्यावरण वैज्ञानिक भी कहा गया, तो वो लोक संत कौन है?
तो वो कौन है? जाम्भोजी। जाम्भोजी द्वारा रचित प्रमुख ग्रंथ जम्ब संहिता, जम्ब सागर शब्दावली, विश्नोई धर्म प्रकाश तथा जम्ब सागर हैं। तो ये सभी ग्रंथ के नाम जो है वो आपको बहुत अच्छे से याद रहने वाले हैं। वो कैसे? क्योंकि जाम्भोजी का नाम जो है वो देखिए जम्ब संहिता यहाँ जुड़ा हुआ है तो याद रह जाएगा। जम्ब सागर शब्दावली ये भी आपको याद रह जाएगा। जम्ब जो है वो शब्द मिला हुआ है, विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक हैं ये, तो विश्नोई धर्म प्रकाश ये भी आपको याद हो जाएगा। इसके अलावा जम्ब सागर, ठीक है, तो यहाँ आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। 1536 ईस्वी में लालासर गांव में इन्होंने अपना नश्वर शरीर त्याग दिया तथा तालवा गांव के निकट इन्हें समाधि स्थल किया गया। यह स्थान क्या कहलाता है? मुकाम कहलाता है। तो इनका जो समाधि स्थल है उसे मुकाम कहा जाता है, जहां पर इन्होंने अपना जो शरीर है वो त्यागा था। वर्ष में दो बार फागुन और आश्विन की अमावस्या को यहाँ मेला लगता है। किसका लगता है मेला? ये लगता है जाम्भोजी का, ठीक है। तो जाम्भोजी का जो मेला है वो साल में दो बार फागुन को भी और आश्विन की अमावस्या को लगता है। नेक्स्ट है लोक संत जसनाथ जी। जसनाथी संप्रदाय के प्रवर्तक जसनाथ जी, इनका जन्म चौदह सौ बयासी ईस्वी में कतरिया सर बीकानेर में हुआ था। तो हमने देखा चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में नागौर पीपासर में जाम्भोजी का जन्म हुआ और वहीं चौदह सौ बयासी ईस्वी में कतरियासर बीकानेर में हुआ जसनाथी संप्रदाय के प्रवर्तक जसनाथ जी का। इन्हें हमीर जी जानी जाट और रूपांदे का पोष्य पुत्र माना जाता है। तो यहाँ पर इनका जो जन्म कब हुआ और कहाँ हुआ और ये किस संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं, ये आपको याद रखना है। लोक विश्वास के कारण इन्होंने गोरख मालिया बीकानेर में ही बारह वर्ष तक कठोर परिश्रम या कठोर तपस्या करते हुए सभी को जीवों पर दया करने का संदेश दिया। तो इन्होंने बारह वर्ष तक कठोर तपस्या कहाँ पर की? जसनाथ जी ने वो की इन्होंने बीकानेर में ही, जहां इनका जन्म हुआ था वहीं पर गोरख मालिया में। जसनाथ जी ने लोह पांगल नामक तंत्रिक का, तांत्रिक का घमंड चकनाचूर किया। राव लूणकरण को बीकानेर का राजपद पाने का वरदान भी दिया। इनके चमत्कारों से प्रभावित होकर दिल्ली सुल्तान सिकंदर लोदी, इसने भी इन्हें कतरियासर के पास भूमि दी। किस वजह से? इनकी चमत्कारों से प्रभावित होकर दिल्ली के सुल्तान सिकंदर लोदी ने इन्हें कतरियासर बीकानेर के पास ही भूमि दे दी थी। पंद्रह सौ ईस्वी में जसनाथ जी और जाम्भोजी इन दोनों का मिलन हुआ।
जसनाथ जी, इन्होंने किस संप्रदाय की स्थापना की है? जसनाथी संप्रदाय की। जाम्बो जी ने किसकी की है? विश्नोई संप्रदाय की। तो 1500 में इनका क्या होता है? आपस में मिलन होता है। जसनाथ जी ने आश्विन शुक्ल सप्तमी 1506 में 24 वर्ष की अल्प आयु में कतरियासर में जीवित रहते हुए समाधि ली। इनके उपदेश सिम्बुदड़ा व कोंडा नामक ग्रंथ में संग्रहित हैं। तो ये आप याद रखना है, सिम्बुदड़ा और कोंडा नामक ग्रंथ जो हैं संग्रहित हैं। किनके उपदेश संग्रहित हैं इनमें? जसनाथ जी के संग्रहित हैं उपदेश, ठीक है। कतरियासर ही जसनाथ जी की तपोभूमि व कर्म स्थली है। तो देखिए जसनाथ जी का जन्म जो है वह भी बीकानेर में और इनकी मृत्यु जो है वो भी बीकानेर में, ठीक है। तो याद रह जाएगा आपको। यहाँ वर्ष में तीन बार आश्विन शुक्ल सप्तमी, माघ शुक्ल सप्तमी और चैत्र की शुक्ल सप्तमी को मेला लगता है। किसका? जसनाथ जी का। अगले हैं लोक संत लालदास। लालदासी संप्रदाय के संस्थापक सब प्रवर्तक, क्योंकि याद रह जाएगा लालदास, लालदासी संप्रदाय। इसके प्रवर्तक लालदास का जन्म जो है वो मेवात प्रदेश अलवर, अलवर भरतपुर, ये मेवाती इलाके हैं। तो मेवात प्रदेश अलवर के धौली दूब गांव में श्रावण की कृष्ण पंचमी को 1504 ईस्वी में हुआ। तो याद रखना है लालदास जी का जन्म जो है वो अलवर में हुआ और इन्होंने लालदासी संप्रदाय की स्थापना की। इनके पिता का नाम चांदमल और माता का नाम समदा था। लालदास ने तिजारा के फकीर गदन चिश्ती से दीक्षित होकर उन्हीं को प्रेरणा स्वरूप धौली धूप छोड़कर बांधोली गांव में सिंह शिला पहाड़ पर कुटिया बना ली थी, ठीक है। तो लालदास ने जो फकीर गदन चिश्ती हैं उनसे क्या ली? दीक्षा ली। किससे दीक्षा ली इन्होंने? फकीर गदन चिश्ती से दीक्षा ली और उसके बाद इन्होंने अपनी कुटिया जो है वह कहाँ बनाई थी? बांधोली गांव में। याद रखना है आपको। मेवात क्षेत्र में फैली धार्मिक और सामाजिक कुरीतियों को दूर करने के लिए लालदास जी ने नैतिक शुद्धता पर बल दिया। संत लालदास ने हिंदू मुस्लिम दोनों धर्मों की अच्छाइयों को अपनाने का उपदेश दिया। इनका मानना था कि ईश्वर और अल्लाह एक है, जो दूसरे को कष्ट पहुंचाता है स्वयं उसका जीवन भी कष्ट में हो जाता है। मेव मुसलमान लालदास जी को पीर मानते हैं। तो ये भी संत पीपा और धन्ना की तरह निर्गुण धारा के हैं। ये भी मानते हैं कि मूर्ति पूजा ये सब जो भी ढकोसले होते हैं ये बेकार होते हैं, जो भी धार्मिक और सामाजिक कुरीतियां होती हैं वो भी बेकार होती हैं, इनको ही दूर करने का प्रयास जो है वो लालदास जी ने भी किया। तो मुसलमान जो है वो इन्हें क्या मान रहे हैं? मुसलमान इन्हें मानते हैं पीर। लालदास की चेतावनी इनका मुख्य काव्य ग्रंथ है। तो ये भी आपको याद रह जाएगा बहुत ही आसानी से। इनके ग्रंथ का नाम, लालदास जी के ग्रंथ का नाम क्या है?
लालदास जी की चेतावनियाँ, ठीक है। नगला में 1448 और 108 वर्ष की दीर्घायु में इनका निधन हो गया। इनकी समाधि शेरपुर में है। कहाँ पर है? शेरपुर में, जहाँ पर आश्विन मास की एकादशी को माघ पूर्णिमा को मेला लगता है। तो याद रखना है कि लालदास जी की समाधि जो है वो शेरपुर में है और मेला जो है वो आश्विन मास की एकादशी और माघ पूर्णिमा को लगाया जाता है। नेक्स्ट है संत संत हरिदास। निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक हैं संत हरिदास। तो देखिए जितने भी संत हैं इन्होंने किन किन संप्रदायों की स्थापना की, तो इनके नाम से ही है मोस्टली, तो तो आपको याद भी रह जाएँगे। फिर भी आपको याद रखना है संत हरिदास जो हैं इन्होंने निरंजनी संप्रदाय की स्थापना की, तो इनके संस्थापक माने जाते हैं संत हरिदास। इनका जन्म डीडवाना तहसील के कापडोद गाँव में 1455 ईस्वी में हुआ और इनका मूल नाम हरि सिंह सांखला था। देखिए REET में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मूल नाम क्या था? हरि सिंह सांखला, हरिदास, हरि सिंह सांखला, हरिदास, ठीक है। तो हरि हरि दोनों में लगा हुआ है। और प्रारंभ में लूट मार इनका प्रमुख पेशा था। तो ये संत से पहले क्या थे? लूट मार करते थे, लेकिन एक संन्यासी के उपदेशों से इनका जीवन बदल गया। 1513 में इन्होंने बौद्ध ज्ञान प्राप्त किया और अपना नाम क्या रख लिया? हरिदास रख लिया, ठीक है। और पहले इनका नाम हरि सिंह सांखला था। इन्होंने निर्गुण भक्ति पर जोर दिया और कुरीतियों का विरोध किया अन्य संतों की भांति। इन्होंने निरंजनी संप्रदाय प्रारंभ किया। इस संप्रदाय में परमात्मा को अलख निरंजन या हरि निरंजन कहा जाता है, ठीक है। तो किस संप्रदाय में परमात्मा को अलख निरंजन और हरि निरंजन कहा जाता है? तो वो कौन सा संप्रदाय है? वो है निरंजनी संप्रदाय, जिसके संस्थापक कौन है? संत हरिदास। संत हरिदास के आध्यात्मिक विचार मंत्र राज प्रकाश और हरि पुरुष की वाणी नामक ग्रंथों में संकलित हैं। डीडवाना में 1443 में ही इनका देहांत हो गया था। तो ये थे संत हरिदास। नेक्स्ट देखिए दादू दयाल। ये देखिए ये चित्र जो है वो दादू दयाल का है। राजस्थान के कबीर कहा जाता है किसको? दादू दयाल को, ठीक है। तो जिस तरीके से राजस्थान की मीरा जो है वो किसे कहा जाता है? सॉरी, राजस्थान की राधा किसे कहा जाता है? मीराबाई को कहा जाता है। उसी तरीके से राजस्थान के कबीर जो है वो दादू दयाल को कहा जाता है। राजस्थान के कबीर दादू दयाल का जन्म जो है वो अहमदाबाद गुजरात में फागुन कृष्ण अष्टमी को 1544 ईस्वी को माना जाता है। देखिए कई बार क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आ चुका है। दादू दयाल का जन्म जो है वो कहाँ हुआ? अहमदाबाद गुजरात में। इनकी मृत्यु जो है वो कहाँ हुई? नारायणा में हुई, ठीक है, याद रखना है। बुढ़न वृद्धानंद नामक संत से दीक्षा ग्रहण करके दादू पंद्रह ईस्वी में सांभर आकर रहने लगे तथा दुनिया का कार्य आरंभ कर दिया। यहाँ से दादू ने उपदेश देना आरंभ किया। तो देखिए दीक्षा इन्होंने किससे ली दादू दयाल ने? बुढ़न वृद्धानंद नामक संत से, ठीक है, याद रखना है, वृद्धानंद नामक संत या बुड्ढन, यहाँ इनसे इन्होंने क्या ली? दीक्षा ली। 1575 ईस्वी में दादू अपने 25 शिष्यों के साथ आमेर चले गए थे, ठीक है, जहां अगले 14 वर्षों तक इन्होंने निवास किया। दादू ने 1585 ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर से भेंट करते हुए फतेहपुर सीकरी की यात्रा भी की थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन, बिल्कुल अभी के अभी याद कर लो इसको कि मुगल सम्राट अकबर से भेंट करते हुए फतेहपुर सीकरी की यात्रा किसने की, ऐसे कौन से संत थे? नाम है दादू दयाल, जिन्होंने 1585, डेट भी ये वाली याद रखनी है। दादू ने 1585 ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर से भेंट करते हुए फतेहपुर सीकरी की यात्रा भी की थी। दादू तत्कालीन ढूंढाड़ और मारवाड़ राज्यों में यात्रा करते और उपदेश देते हुए 1602 ईस्वी में फुलेरा के समीपवर्ती ग्राम नारायणा में आ गए। यहीं ज्येष्ठ कृष्ण अष्टमी 1603 ईस्वी को इन्होंने गृह त्याग, देह त्याग किया, ठीक है। तो इनकी मृत्यु कहाँ हुई? नारायणा में। दादू के पार्थिव शरीर को उनके निर्देशानुसार समीपस्थ भेराड़ा की पहाड़ी के नीचे दादू खोल नामक स्थान पर रख दिया गया था, जो कि इन्होंने पहले ही निर्देश दिया था कि इनके शरीर को भेराड़ा की पहाड़ी के नीचे दादू खोल नामक स्थान पर रख दिया जाए। तो इन्होंने पहले ही ये चीज जो है वो बता दी थी अपने अनुयायियों को। दादू पंथी इस स्थान को अत्यंत पवित्र मानते हैं, तो इसी वजह से दादू पंथ के जो लोग हैं वो इस स्थान को अत्यंत पवित्र मानते हैं। दादू ने ब्रह्मा, जीव जगत, मोक्ष, इस पर अपने उपदेश सरल भाषा में दिए। दादू जी की वाणी दादू रा दूहा नामक ग्रंथों में दादू के उपदेश और विचार मिलते हैं। अब देखिए इंपॉर्टेंट लाइन आ चुकी है कि दादू जी के जो उपदेश हैं या विचार हैं वो हमें किन ग्रंथों में मिलते हैं। आंसर क्या होगा? दादू जी बाणी और दादू रा दूहा। तो अभी तक तो किसी भी ग्रंथ को याद करने में मुश्किल नहीं आई होगी, क्योंकि जो भी संत हैं उनके नाम से ही उनके ग्रंथ जो है वो रखे गए हैं। दादू कबीर ही की तरह ही सुधारवादी, आचरण और मोक्ष के मूल्यों को मानने वाले, परम तत्व की तलाश करने वाले थे। दादू ने कर्मकांड, जाति प्रथा, मूर्ति पूजा, रूढ़िवादिता आदि का घोर विरोध किया। और इनके देखिए शिष्य, देखिए ये ऑप्शन में पूछा जाता है, चार शिष्य जो है वो इनके, इनमें से तीन शिष्यों के नाम आपके एग्जाम में दे दिए जाएंगे और एक जो है वो नहीं होगा।
तो आपका प्रश्न जो है वो आंसर गलत हो जाएगा। तो याद रखना है, गरीब दास, मिस्किन दास, सुंदर दास, बखना जी, रज्जब, माधव दास आदि दादू के शिष्य थे। तो देखिए जिनके पीछे जो है ये दास लगा हुआ है, गरीब दास, मिस्किन दास, सुंदर दास, माधव दास, ये आपको याद हो जाएँगे। रज्जब और बखना जी जो है वो भी आपको याद रखने हैं, ठीक है। कृष्ण भक्त कवित्री व गायिका मीराबाई सोलहवीं सदी के भारत के महान संतों में से एक थी। तो मीराबाई जो थी वो कृष्ण भक्त थी, ठीक है, और मीरा को राजस्थान की राधा कहा जाता है। तो राजस्थान की राधा किसे कहा जाता है? मीराबाई को। इनका जन्म जो है वो मेड़ता के राठौड़ राव दूदा के पुत्र रतन सिंह के घर में कुड़की पाली नामक ग्राम में चौदह सौ अट्ठानवे के लगभग हुआ था, ठीक है। तो इनका जन्म जो है वो कहाँ हुआ था? मेड़ता के राठौड़ राव दूदा के पुत्र रतन सिंह। तो इनके जो दादा थे उनका नाम था राव दूदा, उनके बेटे का नाम था रतन सिंह और रतन सिंह की पुत्री थी मीराबाई, ठीक है। और किस कहाँ पर हुआ था? कुड़की गांव में हुआ था, जो कि पाली जिले में पड़ता है। इनके पिता रतन सिंह राठौड़ बाजोली के जागीरदार थे। मीरा का लालन पालन अपने दादाजी के यहाँ मेड़ता में हुआ था, ठीक है। अब जन्म यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है जहाँ गलती होने की संभावना रहती है। जन्म हुआ पाली जिले में कुड़की गांव में। इनका पालन पोषण कहाँ हुआ? इनका पालन पोषण हुआ मेड़ता में, ठीक है। इनका विवाह 1516 ईस्वी में राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र युवराज भोजराज के साथ हुआ था। तो देखिए आपके REET के एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था लास्ट ईयर कि मीराबाई के पति का नाम क्या था? क्या नाम था? भोजराज। किसके बेटे थे? राणा सांगा के बड़े बेटे। अब कई बच्चों को जो लगता है कि REET के लिए हम rbse की बुक जो है वो सही नहीं है, यानी कम है, इससे ज्यादा हमें पढ़ना चाहिए। इससे ज्यादा और क्या पढ़ोगे आप लोग? सिक्स से टेंथ तक की कंप्लीट कर लो, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएंगे सभी। इसके बाद आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसके बाहर जो है वो नहीं आता है। और मैं कई बार इस चीज को दोहरा चुकी हूँ, लेकिन फिर भी बच्चों को ऐसा लगता है कि हमें इलेवेंथ ट्वेल्थ की भी पढ़ लेनी चाहिए। पढ़ाई कभी भी बेकार नहीं जाती है, आप लोग पढ़ सकते हैं, कोई भी आपको इसके लिए मना नहीं करता है। और एक्स्ट्रा जो है वो हम और किसी भी एग्जाम के लिए पढ़ा सकते हैं, जैसे patwar के लिए इलेवेंथ ट्वेल्थ की बुक जो है वो पढ़नी है, ras के लिए आप पढ़ सकते हो, second grade के लिए पढ़ सकते हो, फर्स्ट ग्रेड के लिए पढ़ सकते हो, लेकिन REET के एग्जाम के लिए टेंथ तक ही आपके लिए सही रहेगा। आपका एग्जाम क्रैक करना है आप लोगों को, पीएचडी तो नहीं करनी है। तो मेरा यही मानना है कि जो चीज़ आपको मिल रही है उससे भरपूर फायदा उठाइए।
तो इनका विवाह जो है वो किससे हुआ था? भोजराज से। पर विवाह के कुछ समय बाद ही पति की मृत्यु हो जाने से यह तरुण अवस्था में ही विधवा हो गई थी। तो कुछ समय बाद ही इनके पति का देहांत हो गया था। मीरा का साधु संतों में उठना बैठना और इनके साथ भजन कीर्तन करना इनका देवर राणा विक्रमादित्य को पसंद नहीं था। तो इनके देवर का नाम है राणा विक्रमादित्य। इनको पसंद नहीं करते थे क्योंकि ये क्या करती थी, साधु संतों के साथ बैठती थी और उनके साथ भजन कीर्तन करती थी। विक्रमादित्य ने मीरा को जहर देने और सर्प से कटवाने का भी प्रयत्न किया, लेकिन मीरा की कृष्ण भक्ति जो है वो कम नहीं थी और वो हर बार कृष्ण की भक्ति की वजह से बच गई। ठीक है, कृष्ण भक्ति का विचार मीरा को अपनी दादी से प्राप्त हुआ था। कैसे? एक बार एक बारात को दूल्हे सहित जाते देखकर बालिका मीरा अत्यधिक प्रभावित हुई। जब वो छोटी थी तब उन्होंने क्या देखा कि एक बारात को दूल्हे के साथ जाते हुए और अपनी दादी के पास जाकर बड़ी ही उत्सुकता से अपने दूल्हे के बारे में पूछने लगी। तो दादी ने तुरंत ही गिरधर गोपाल का नाम बता दिया। तो मीरा को क्या था, तभी से गिरधर गोपाल की लगन में वो लग गई। मीरा अपने अंतिम समय में गुजरात में द्वारिका के डाकोर स्थित रणछोड़ मंदिर में चली गई। कहाँ पर चली गई थी अपने अंतिम समय में? स्थान का नाम है गुजरात। ठीक है, जन्म कहाँ हुआ था इनका? पाली में, कुड़की गांव में। पालन पोषण कहाँ हुआ था इनका? पालन पोषण हुआ था मेड़ता में। और अंतिम समय कहाँ गई? गुजरात में, द्वारिका में। वहीं पंद्रह ईस्वी में गिरधर गोपाल में ये विलीन हो गई। मीरा जी की पदावलियां जो है वो प्रसिद्ध हैं। ठीक है, तो रण कहते हैं कि रणछोड़ जो मंदिर है उसमें ये चली गई थी और कृष्ण की मूर्ति में ही ये समा गई थी, गिरधर गोपाल में ही ये विलीन हो गई थी। इनकी भक्ति की प्रमुख विशेषता यह है कि इन्होंने ज्ञान से अधिक भावना और श्रद्धा को महत्व दिया। इन्होंने ज्ञान से भी ज्यादा किसको महत्व दिया? भावना को और श्रद्धा को। मीरा की भक्ति कांता भाव की भक्ति रही है। चलिए हमने मीराबाई को कंप्लीट किया। नेक्स्ट देखते हैं संत रानाबाई, राजस्थान की दूसरी मीरा संत रानाबाई। ठीक है, तो राजस्थान की पहली मीरा हमने अभी देखा, राजस्थान की राधा जिन्हें कहा जाता है। तो राजस्थान की दूसरी मीरा संत रानाबाई, इनका जन्म मारवाड़ के हरनावा मकराना के पास गांव में वैशाख शुक्ल तृतीया को 1504 ईस्वी में एक जाट परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम राम गोपाल और माता का नाम क्या था? गंगाबाई। पालड़ी के संत चतुरदास की शिष्या रानाबाई भक्त कृष्ण भक्त थी। अब देखिए, संत रानाबाई जिन्हें दूसरी मीरा कहा जाता है राजस्थान की, इनके गुरु का नाम क्या है? संत चतुरदास।
सड़सठ वर्ष की उम्र में हरनावा गाँव में फागुन शुक्ल त्रयोदशी को 1570 ईस्वी में रानाबाई ने जीवित समाधि ली। यहाँ प्रतिवर्ष भादों की शुक्ल त्रयोदशी को एक विशाल मेले का आयोजन किया जाता है। तो यहाँ पर आप दो ही लाइनें याद रखें कि राजस्थान की दूसरी मीरा कौन है? संत रानाबाई। इनके गुरु का नाम क्या है? संत चतुरदास। अब है संत मावजी। संत मावजी का जन्म 1714 ईस्वी में साबला गाँव में हुआ था। संत मावजी ने अपने विचारों को स्थायी एवं साकार रूप देने हेतु निष्कलंक यानी पवित्र और पाप रहित नामक संप्रदाय की स्थापना की। ठीक है, तो संत मावजी के संप्रदाय का क्या नाम है? निष्कलंक नामक संप्रदाय। कहा जाता है कि जब इनकी आयु 12 वर्ष की थी तो ये घर छोड़कर माही और सोम नदी के संगम पर एक गुफा में तपस्या करने लगे थे। इसी स्थान पर सत्रह सौ चौरासी माघ शुक्ल एकादशी गुरुवार को इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ और उसी दिन वहाँ पर माओ जी ने वैणेश्वर नामक धाम की स्थापना की। तो वैणेश्वर नामक धाम जो है वो कहाँ पर लगता है? माही और सोम नदी के संगम पर। इसके बाद इन्होंने धर्म उपदेश देना आरंभ कर दिया और अपने शिष्यों में बिना किसी भेदभाव के सभी जातियों के लोगों को शामिल कर लिया। तो याद रखना है कि माओ जी ने ही वैणेश्वर नामक धाम की स्थापना की थी। इन्होंने लसाड़ा के पटेल भक्त की दान राशि से अहमदाबाद से कागज मंगवाया और धोलागढ़ में एकांतवास करके पाँच बड़े ग्रंथों की रचना की, जिनके छंदों की संख्या बहत्तर लाख छियानवे हजार बतलाई जाती है। वाद विवाद की शैली में लिखे ये ग्रंथ जो है वो चौपड़ा कहलाते हैं। माओ जी के ये चौपड़े केवल दीपावली के दिन ही बाहर निकाले जाते हैं। माओ जी के अनुयायी इन्हें क्या कहते हैं? विष्णु का दसवां अवतार, कल के अवतार मानते हैं। ठीक है, किसको? माओ जी को। डूंगरपुर ज़िले में इनके अनुयायी बड़ी संख्या में हैं। तो माओ जी के जो अनुयायी हैं सबसे ज़्यादा कहाँ हैं? डूंगरपुर ज़िले में, जिनका मुख्य मंदिर साबला में है, जहाँ माओ जी की शंख, चक्र, गदा और पद्म सहित घोड़े पर सवार चतुर्भुज मूर्ति है। अब देखिए लाइन कितनी इंपॉर्टेंट है कि शंख, चक्र, गदा और पद्म, इनके सहित घोड़ों पर सवार चतुर्भुज मूर्ति जो है वो किस लोक संत की है? आंसर क्या है? माओ जी की। वैणेश्वर धाम पर माघ शुक्ल पूर्णिमा को जो सोम, जाखम और माही नदियों का त्रिवेणी संगम लगता है। और हमने अभी देखा था कि वैणेश्वर नामक धाम की स्थापना किसने की? माओ जी ने की।
नेक्स्ट है देखिए रामचरण जी, जयपुर राज्य के अंतर्गत सोडा गाँव में माघ शुक्ल चतुर्दशी चतुर्दशी 1719 ईस्वी को वैश्य कुल में बकत राम और देवजी के यहाँ रामकिशन रामचरण का मूल नाम इनका जन्म हुआ। तो यहाँ पर एक ही लाइन इंपॉर्टेंट है और वो क्या है कि रामचरण का जो मूल नाम था वो क्या था? रामकिशन। मेवाड़ के दांतड़ा गाँव में महाराज कृपा राम जी से सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी को दीक्षा प्राप्त करके रामकिशन रामचरण बन गए। तो अब देखिए इनका मूल नाम रामकिशन था और रामकिशन से ये रामचरण जो है वो कैसे हुए? जब इन्होंने कृपा राम जी से दीक्षा प्राप्त की और इनका नाम जो है हो गया रामचरण जी। सत्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में गलता जी के मेले के समय साधुओं के धर्म के प्रतिकूल व्यवहार को देखकर इनका मन संसार में उचट गया और रामचरण जी वैरागी हो गए। इसके बाद भीलवाड़ा में साधना करते हुए इन्होंने निर्गुण भक्ति और सभी के प्रति प्रेम का उपदेश दिया। मूर्ति पूजा द्वारा परेशान करने पर रामचरण कुहाड़ा गाँव में चले गए, क्योंकि इनको भी मूर्ति पूजा, जो भी ये मूर्ति पूजा वगैरह चलती थी तो इसमें इनको विश्वास नहीं था, तो इससे परेशान हो गए और ये कहाँ चले गए? कुहाड़ा गाँव में चले गए। शाहपुरा से निमंत्रण प्राप्त होने पर वह शाहपुरा चले गए। शाहपुरा नरेश रण सिंह ने इनके रहने के लिए एक छतरी का निर्माण करवाया। तो देखिए शाहपुरा में इनको निमंत्रण किसने भेजा था? नरेश रण सिंह ने। और इनकी छतरी जो है वो यहाँ पर इन्होंने एक छतरी का निर्माण करवाया। रामचरण स्मरण करते हुए सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में शाहपुरा में ही इनका निधन हो गया। ठीक है, तो ये परेशान होकर पहले कहाँ गए थे? कुहाड़ा गाँव में। उसके बाद शाहपुरा नरेश रण सिंह के बुलाने पर ये वहाँ चले गए थे और यहीं पर इनका देहांत हो गया था। इनके आध्यात्मिक उपदेश अड़बेभाणी नामक ग्रंथ में संकलित है। राम रामचरण जी द्वारा प्रवर्तित पंथ राम स्नेही संप्रदाय के नाम से प्रसिद्ध है। तो रामचरण जी ने राम स्नेही संप्रदाय जो है वो चलाया था, याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट लाइन है ये। इस संप्रदाय की चार प्रधान शाखाएँ मानी गई हैं। अब ये शाखाएँ जो हैं वो भी आपसे कई बार एग्जाम में पूछी गई हैं। तो इनमें से जो तीन शाखाएँ हैं वो है रेण, सिंगथल और खेड़ापा, और एक जो शाखा है वो है शाहपुरा शाखा, जहाँ पर इनका देहांत हुआ था। इन शाखाओं में रामचरण को शाहपुरा शाखा का संस्थापक माना गया है। अन्य तीन शाखाएँ रेण, सिंगथल और खेड़ापा शाखा के संस्थापक कौन है? देखिए रेण के हैं दरियाव जी, सिंगथल के हैं हरि रामदास जी और खेड़ापा के हैं रामदास जी। राम स्नेही संप्रदाय का फूल डोल महोत्सव इस संप्रदाय की अपनी एक विशिष्टता है। तो ये जो पैराग्राफ है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको।
तो ये आज हमारा चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। यहाँ पर बहुचयनात्मक प्रश्न है कुछ, तो इनको भी देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन पंच पीरों में शामिल नहीं है? तो याद आया आपको वो ट्रिक, राम गो पहाड़ पर। तो रा, रा से रामदेव जी हैं और गो से गोगा जी हैं और पहाड़ से पाबू जी हैं, ठीक है। लेकिन तेजा जी जो है वो नहीं आए हमारी ट्रिक में, तो पंच पीरों में शामिल नहीं है कौन? तेजा जी। तेजा जी का जन्म किस जिले में हुआ था? तो आपको बताना है ये इसका आंसर कि तेजा जी का जन्म किस जिले में हुआ, नागौर में, अजमेर में, पाली में या जोधपुर में। नेक्स्ट देखिए, धन्ना किसके शिष्य थे? तो बिल्कुल ये तो हमने अभी ही पढ़ा है कि धन्ना किसके शिष्य थे। तो धन्ना और पीपा हमने देखा रामानंद के शिष्यों में से ही थे। विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? तो 20 और 9 बिश्नोई, इसके जो प्रवर्तक हैं वो कौन थे? जाम्बोजी, ठीक है, याद रखना है, जाम्बोजी विश्नोई संप्रदाय के समर्थक थे। देवनारायण जी का मुख्य पूजा स्थल कहाँ स्थित है? तो ये क्वेश्चन जो है वो आपको बताना है। देवनारायण जी का मुख्य पूजा स्थल कहाँ है? रामदेव जी के माता पिता का क्या नाम है? और राजस्थान का कबीर किसे कहा जाता है? ठीक है, मीराबाई का विवाह कब और किसके साथ संपन्न हुआ? राम स्नेही संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? और मावजी का मुख्य मंदिर कहाँ स्थित है? देखिए बिल्कुल अभी ही हमने इन चीजों को पढ़ा है, तो इनको आप सॉल्व करिएगा, कमेंट बॉक्स में अपने आंसर जो है वो दीजिएगा, मैं देखूंगी किस किस बच्चे ने आंसर जो है वो दिए हैं। तो इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.